ब्रिटेन के प्रधानमंत्री boris johnson ने मंगलवार को नए वित्त मंत्री और हेल्थ सेक्रेटरी के नाम का ऐलान कर दिया। अब UK cabinet chief staff Steve Barclay को नया हेल्थ सेक्रेटरी, वहीं UK के एजुकेशन सेक्रेटरी Nadhim Zahawi को नया वित्त मंत्री नियुक्त किया गया है। वित्त मंत्री पद से रिजाइन कर चुके ऋषि सुनक और साजिद जाविद के बाद पीएम johnson को ये फैसला लेना पड़ा। चलिए बताते हैं आपको कौन है Nadhim Zahawi. Education secretary Nadhim Zahawi का जन्म इराक में हुआ था। डाउनिंग स्ट्रीट ने कहा कि ज़ावी की नियुक्ति को क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड ने मंजूरी दे दी है। Nadhim Zahawi कम उम्र में ही अपनी कुर्दिश फैमिली के साथ ब्रिटेन आ गए थे और वे अंग्रेजी बोलना नहीं जानते थे। उन्होंने ब्रिटेन में आकर्षक बिजनेस करियर बनाया। एक मीडिया रिपोर्ट की माने तो 55 साल के ज़ावी ने प्रतिष्ठित पोलिंग कंपनी यूगोव की स्थापना की और 2010 में एमपी बनने से पहले वे लंदन में स्थानीय कंजर्वेटिव राजनीति में सक्रिय थे। ज़ावी को ब्रिटेन में महामारी के दौरान वैक्सीन योजना को लागू करने का श्रेय भी दिया जाता है। दिलचस्प बात यह है कि ऋषि सुनक की तरह ज़ावी की निजी दौलत की
नकारात्मक वजहों से चर्चा हुई।
जिसमें 2013 में पार्लियामेंट खर्चों के सहारे घोड़ों के अस्तबल को गर्म करने का दावा भी शामिल है। ब्रिटेन के पीएम ने ज़ावी की जगह अपने एक अन्य भरोसेमंद माइकल डॉनलैंड को एजुकेशन मिनिस्टर नियुक्त किया है। वित्त मंत्री ऋषि सुनक और हेल्थ सेक्रेटरी साजिद जाविद ने 5 जुलाई को अपना इस्तीफा दे दिया। इन दोनों का ये इस्तीफा ऐसे समय में आया जब प्रधानमंत्री boris johnson के खिलाफ उनकी ही पार्टी में विरोध बढ़ता जा रहा है। दोनों का इस्तीफा johnson के लिए एक और झटका साबित हो सकता है। ब्रिटेन के वित्त मंत्री ऋषि सुनक भारतीय मूल के हैं और वे इन्फोसिस के को-फाउंडर एन नारायण मूर्ति के दामाद हैं, जबकि साजिद जाविद पाकिस्तानी मूल के हैं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे MoneyControl Hindi के साथ।